वीडियो में दिख रहे इस शक्स को तो आप बखो भी पहचानते होगे ये बरेली जेल में बंद अतीक एहमत का भाई अश्रफ एहमत है लेकिन ये कौन है? ये बच्चा आखिर कौन है? जो अश्रफ से गोलिया चलाना सीख रहा है ये प्रियागराच की नैनी जेल में बंद अतीक एहमत का बेटा अली एहमत बताया जा रहा है अतीक के भाई अश्रफ और बेटे अली एहमत के फाइरिंग का वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल है ये वीडियो 2016 का बताया जा रहा है मौका था अतीक एहमत के साले सबी एहमत की शादी का लोगों की भीड मौके पर मौझूद है और आतिश बाजियों की जगा शादी फंक्शन में फाइरिंग हो रही है और इसी बीच राउंड टेबिल पर जरा ध्यान से देखिए ये अतीक एहमत का भाई अश्रफ है जिसके आज पास लोग मौझूद है काफी देर तक इसी तरह गोलिया चलती रहती है एक दम नॉन स्टॉप और फिर उधर भीड से एक बच्चा निकल कर बाहर आता है और सीधा अश्रफ के पास पहुँच जाता है ये बच्चा अतीक एहमत का बेटा अली एहमत बताया जा रहा है जो एकदम सूट बूट पहने ताई लगाए सीधा चाचा अश्रफ के पास पहुँच जाता है और फिर अश्रफ एहमत जेल से तमंचा निकाल कर अली के हाथ में थमा देता है और इसी वक्त अली समझ गया था कि अब उसे गोली चलाने का मौका मिलेगा ये खुशी उसके चेहरे पर साफतोर पर नजरा रही थी अली तीन चार बार फायर करने की कोशिश करता है एक साथ कई गोलिया दागती अब दूसरी बारी में अली की कोशिश काम्याब रही और कई राउंट फायर हो गया गोली चल जाने की खुशी अली के चेहरे पर साफ नजरा रही थी और गोली चलाने के बाद पास बैठा एक सक्ष अली की पीठ भी थपत पाता है जैसे उसने ना जाने कौन सा बड़ा काम कर दिया हो फिर भतीजे अली के फायर करने के बाद एक फायर अश्रफ भी करता है ये सब कुछ होता रहा लेकिन वहाँ पार्टी में फायरिंग की अवाज लगातार आती रही एक दम नॉन स्टॉप और इसी तरह से लगातार फायरिंग हो रही थी और इसी बीच एक और बच्चा अश्रफ के सामने आता है और कहता है चाचा हम भी एक बार बस एक बार उसके बाद क्या हुआ ये किसी को नहीं पता सवाल ये कि आकिर ये दूसरा बच्चा कौन है क्या ये बच्चा उमेश पाल हत्यकान में फरार पांच लाग का इनामी असत है या फिर कोई और है और आकिर ये बच्चा अश्रफ को चाचा क्यों कह रहा है क्या ये भी अतीक एहमत का कोई बेटा है और सवाल ये भी कि क्या अतीक एहमत के बेटे को अश्रफ ही बंदूग चलाना सिखाता था क्या अतीक के बेटे चाचा अश्रफ से ही गोलियां चलाना सीखते थे इस वीडियो के बाद कई बड़े सवाल खड़े हो गए खुले आम शादी समहरों में अश्रफ अली अहमत को खुले आम गोली चलाना सिखाता रहा फिलाल ये वीडियो चर्चाओं में बना हुआ है वही आपको बता दे कि उमेश पाल हत्यकार्ण में अश्रफ को आरोपी बनाने के लिए पुलस ने वारंट भी दाखिल किया है जिसके लिए अब अश्रफ को प्रियागराज कोट में पेश किया जाएगा वही आली पांच करोड की रंगदारी केस में नैनी जेल में बन है